चलो दोस्तों, आज स्टडी स्टार्ट करते हैं हम सेकंड पॉइंट पे। ये सेकंड पॉइंट क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि मुझे आपको सिखाना है how to write the electronic configuration. अगर हमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने आना चाहिए तो उसके लिए आपको कुछ बेसिक टर्म्स है वो पता होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए जिसमें फर्स्ट पॉइंट हमने कंप्लीट किया है ऑर्बिट, उसके बाद हमें कंप्लीट करना है subshell, उसके बाद आता है अपना ऑर्बिटल, बाद में आता है अपना अबो प्रिंसिपल, ठीक है, उसके बाद आता है हंड्स रूल, और फाइनली मैं आपको बता सकती हूँ how to write that electronic configuration. ये जो सारे पॉइंट्स मैंने देख बोले हैं आपको, उसमें से हमने ऑर्बिट वाला पॉइंट कंप्लीट कर लिया है, तो इसलिए मैं आज आपका सेकंड पॉइंट लेने वाली हूँ जिसका नाम है subshell. अब देखो ये subshell होता क्या है। शॉर्ट में हम बोल सकते हैं कि सब डिवीजन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, मतलब जितने कुछ भी इलेक्ट्रॉन्स हैं उनका फिर से डिवाइड करना, वो क्या हुआ तो सब डिवीजन ऑफ इलेक्ट्रॉन। और वो जो सब डिवीजन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है वो जो होता है उस जिसमें होता है उसको बोलते हैं हम subshell. अभी देखो यहाँ पे subshell मतलब मैंने बोल दिया क्या होता है, subshell is nothing but the sub division of electron, sub division of electrons, ठीक है। अब ये जो subshell है, जैसे कि मैंने बोला orbit, orbit और shell which is denoted by symbol N और which is related to the N. कौन रिलेटेड होता है एन से? उसका नाम है ऑर्बिट, ठीक है, कंफ्यूज मत होना प्लीज। ऑर्बिट रिलेटेड होता है एन से, मतलब प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से। वैसे ही अगर ये subshell कंसिडर करते हैं तो ये subshell किससे रिलेटेड होगा? क्वांटम नंबर में दूसरा क्वांटम नंबर आता है जिसका नाम है azimuthal quantum number, azimuthal quantum number, जो कि डिनोट किया जाता है quantum number which is denoted by symbol L, ठीक है। मतलब अगर हम कंसिडर करते हैं ये सब shells, subshells are related to the L. अब ये एल कैसे फाइंड आउट करना है? एन का तो वैल्यू बोल दिया मैंने, जैसे कि ये जो एन होता है ना उसका डायरेक्टली वैल्यू स्टार्ट हो जाता है one two three four and so on. पर ये एल का कैसे? एल के लिए एक सिंपल फॉर्मूला मैं आपको बोल देती हूँ। उसका फॉर्मूला क्या है? N minus one is equal to L. मतलब अगर क्वांटम नंबर जो है फर्स्ट वाला, मतलब प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जितना है उतने से अगर वन कम करो तो वो क्या आ जाता है अपना subshell का नंबर। अब ये कैसे रिलेटेड है और उसको उसमें हमारा subshell का नाम क्या होगा मैं आपको बोल देती हूँ। ये जो सबशेल्स है, जैसे कि मैंने यहाँ पे बोल दिया ऑर्बिट अगर वन टू थ्री फोर है तो के एल एम एन है। वैसे ही अगर subshell बोलते हैं तो subshell कौन से कौन से है देखो, एस पी D F है। ये कैसे आते हैं मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखो मैंने क्या क्या बोला है, डोंट बी कंफ्यूज। क्या क्या बोला, पहले बोला है कि ऑर्बिट जो टर्म बोली उसमें वो रिलेटेड होता है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से। वैसे ही ये जो subshell है वह subshell रिलेटेड होती है एजीमुथल क्वांटम नंबर से। दो पॉइंट क्लियर। थर्ड वाला पॉइंट क्या बोल रही हूँ, subshell मतलब क्या होता है, sub division of the electrons, और ये सबशेल्स डिनोटेड किए जाते हैं by symbol S P D F G H I like that. Okay, so वो कैसे फाइंड आउट करने उसलिए मैंने एक फॉर्मूला बोल दिया, n minus one is always equal to one L, मतलब n माइनस वन कर देते हैं तो वो हमारा आ जाता है subshell का नाम। अभी देखो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अभी देखो मैं क्या बोल रही हूँ आपको, ठीक है, एक टेबल फॉर्मेट में हम कंप्लीट कर देते हैं। अगर n वन है, टू है, थ्री है और फोर है, उसके बाद n मतलब क्या इंडिकेट करती है, वो होती है शेल, ठीक है। अगर n is equal to one होता है तो शेल कौन सी होती है, K, यहाँ पे L, यहाँ पे M, यहाँ पे N, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको बोल दिया था maximum number of electrons, maximum number of electrons कैसे फाइंड आउट करते हैं, by using two n square formula, जिसमें हमारे इलेक्ट्रॉन्स आए थे टू, एट, एटीन, थर्टी टू, ठीक है। ये सब इलेक्ट्रॉन्स हो जाने के बाद अब मैं आपको बोल देने वाली हूँ, ये चा-, ये जो वाला चार्ट है ना वो पहले ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया है। यहाँ पे मैं मुझे क्या बोलना है, ये सब शेल के बारे में, यहाँ तक खत्म हो गया अपना शेल का। अभी देखो मैंने क्या बोला, जो subshell होती है वो डिनोट की जाती है एल से। एल मतलब क्या होता है, एन माइनस वन। अभी देखो फर्स्ट के लिए एन क्या है, वन है, मतलब वन माइनस वन करते वो आ जाएगा जीरो। टू माइनस वन करते हैं, फॉर्मूला यूज करना मत भूलिए, टू माइनस वन करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा वन। थ्री माइनस वन किया तो आ जाता है to. N mine four minus one किया तो आ जाता है थ्री। समझ में आ गया क्या क्या किया? देखो यहाँ पे फिर एक बार बोल देती हूँ, थोड़ा टाइम लगेगा तो भी चलेगा। यहाँ पे क्या है, एन की वैल्यू वन है, वन माइनस वन किया तो आंसर आ जाएगा अपना जीरो। यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, टू माइनस फॉर्मूला से वन इक्वल टू आ जाएगा वन। अगर यहाँ पे थ्री माइनस वन करते तो आंसर आ जाएगा टू। यहाँ पे फोर माइनस वन करते तो आंसर आ जाएगा थ्री। ठीक है, यहाँ तक हमने डाउन जो कंप्लीट किया है वो क्या है, तो सब शेल का एल मतलब एजीमुथल क्वांटम नंबर। अब इसका नाम क्या होगा, तो subshell कौन सी होगी, जैसे कि देखो हमने यहाँ पे क्या बोल दिया, N is equal to one होता है तो शेल का नाम क्या होता है, K। अगर L is equal to zero आता है तो subshell का नाम क्या होगा वो भी देखना पड़ेगा ना, तो उसका नाम क्या होगा, तो वो होगा S। यहाँ पे आ जाएगा P, यहाँ पे आ जाएगा D, यहाँ पे आ जाएगा F। अब ये S मतलब क्या होता है, P मतलब क्या होता है, D मतलब क्या और F मतलब क्या होता है, उसके बारे में मैं आपको बोल देती हूँ। उसका मतलब क्या है, देखो S मीन्स शार्प, ठीक है, S मतलब क्या आ जाता है तो sharp. P stands for the principal, okay, P stands for the principal, F sorry D stands for the diffuse and last one that is F, F stands for the fundamental, ठीक है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम हो तो बोल सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखो मैंने क्या क्या बोला, ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान में रखो। अभी आप बोलोगे मैम इसमें आपने शेल के बारे में तो इलेक्ट्रॉन्स बोल दिया, अभी subshell के बारे में इलेक्ट्रॉन्स कैसे होता है मैं आपको यहाँ पे भी डिटेल्स में बोल देती हूँ। इसके लिए कुछ फॉर्मूला नहीं है, पर फॉर्मूला नहीं है मतलब इसका ऐसा नहीं कि उसमें इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। देखो यहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं, वो कैसे होते हैं और क्यों होते हैं मैं आपको बाद में बताने वाली हूँ ऑर्बिटल पार्ट में। यहाँ तक हमें subshell के बारे में पता होना चाहिए। एस में आते हैं दो इलेक्ट्रॉन्स, पी में आते हैं सिक्स इलेक्ट्रॉन्स, डी में आते हैं टेन इलेक्ट्रॉन्स और यहाँ पे एफ में आते हैं फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स। यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप प्लीज़ मुझे पूछ सकते हो, ठीक है। यहाँ तक हमारा हो गया subshell का बारे में। तो मुझे लगता है कि आपको मैंने जितना कुछ भी शेल और subshell दोनों को कंबाइन करके इस वीडियो में बोल दिया। अभी थर्ड वीडियो में मैं क्या करूँगी आपको, यहाँ पे जैसे मैंने शेल और subshell कंबाइन किया, वहाँ पे हम shell, subshell as well as orbital we have to study together. आपको अगर इस कंसेप्ट में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, और या फिर कोई डाउट हो तो। आपको समझ में आ रहा हो तो बहुत अच्छी बात है। Thank you all of you.